आज हम इस वीडियो में बनी इजराइल फिलिस्तीन ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर बाबरी मस्जिद तक के सफ़र पर बात करेंगे। आखिर तक इस वीडियो को समझने की कोशिश करेंगे तो दिमाग को हिला देने वाली हकीकत सामने आएगी। जिस तरह से दुनिया बदल रही है, उसी तरह से कब्जा, युद्ध और साजिश में बदलाव आ रहे हैं। एक तबके का दूसरे तबके को गुलाम बनाए रखने का सिलसिला सदियों से चला आ रहा है। एक दौर था फ़िरौन का, जहां फ़िरौन को रब बताकर कौम को गुलाम बनाया जाता था। दूसरा दौर था मगोल का, जहां कत्लेआम और ताकत के जोर पर कमज़ोरों को गुलाम बनाया जाता था। एक दौर था ईस्ट इंडिया कंपनी का, जहां मुल्कों पर बिजनेस के बहाने हुकूमत जमा कर गुलाम बनाया जाता था। आज का दौर है बम बारूद का। किसी भी तरह से सपोर्ट के लिए हमने आठ डिजिट का नंबर जारी किया है, जो किसी भी payment app पर काम करता है। इसके साथ ही डिस्क्रिप्शन में QR कोड लिंक है। बाकी बात वीडियो के आखिर में। साथियों, SD24 के इंटेलेक्चुअल ऑडियंस, फ़िलिस्तीनियों का सबसे पहला कसूर ये है कि वे मुसलमान हैं। दूसरा कसूर ये है कि वो यहूदी जो टूटे-फूटे कटे-फटे हालत में आए थे, जिनको कोई गले लगाने वाला नहीं था, उन्हें फ़िलिस्तीन के मुसलमानों ने गले लगाया। कुछ अरसे बाद फिर उन्हीं टूटे-फूटे सहयूनियों को ब्रिटेन और अमेरिका ने फ़िलिस्तीनियों पर थोप दिया, जिसके बाद उसका का नाम इज़राइल रखा ताकि दुनिया के दीगर कौम को आसानी से गुमराह किया जा सके। आज वही थोपी हुई कौम मुसलमानों का नरसंहार कर रही है। आज जब इस जुल्म के खिलाफ हम आवाज़ भी उठाते हैं तो सोशल मीडिया में हमारे अकाउंट ब्लॉक कर दिए जाते हैं, हमारे वीडियो को डिलीट कर दिए जाते हैं, लेकिन हम अपने मजलूम भाइयों के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम मजलूमों के साथ थे, पैगंबर इज़राइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम मजलूमों के साथ थे, दाऊद और सुलेमान अलैहिस्सलाम भी मजलूमों के साथ थे। फ़िलिस्तीनी मुसलमानों ने उन्हीं की राह पर चलकर पचहत्तर साल पहले मजलूम सहयूनियों के साथ थे और आज सारी दुनिया के मुसलमान मजलूम फ़िलिस्तीनियों के साथ हैं। आज से तकरीबन चार हज़ार साल पहले कारून ने अपनी ही कौम से गद्दारी की और फ़िरौन के साथ हो लिया। लंबा वक्त लगा, लेकिन मूसा के रब ने इंसाफ कर दिया। फ़िरौन को दरिया नील में डुबोकर और कारून को खजानों समेत ज़मीन में धंसाकर। कल फ़िरौन को सत्ता का नशा था, कारून को दौलत का नशा था। एक चरवाहे को जिस रब ने नबी बनाकर इनके नशे को इबरत बना दिया, आज भी किसी को उठाएगा। आज कारून का रोल अमेरिका निभा रहा है तो फ़िरौन के रोल में ब्रिटेन है। चलिए ज़रा इनके बारे में भी जान लेते हैं।
हाँ, हम उसी लंदन की बात कर रहे हैं जिसके साथ भक्त कल भी खड़े थे, आज भी खड़े हैं। लंदन की ईस्ट इंडिया कंपनी को बिजनेस के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में ये कंपनी फौज में तब्दील हो गई। भारत और साउथ ईस्ट एशिया पर कब्जा कर ब्रिटेन का गुलाम बना दिया। इन अंग्रेज़ों ने डेढ़ सौ साल तक भारत पर हुकूमत की, लोगों पर जुल्म किया, ज़मीनों से महंगे मिनरल्स निकाल ले गए और भारत को तबाह बर्बाद कर दिया। और उसी दौलत का इस्तेमाल कई सालों से मजलूमों पर जुल्म करने के लिए किया जा रहा है। आज के दौर में ब्रिटेन के साथ इसराइल और अमेरिका भी जुड़ गया और फ़िलिस्तीन को कब्जाने की हर तरह से कोशिश कर रहा है। उसी तर्ज पर 2014 में रूस ने एजेंडा चलाया, लेकिन दूसरे मुल्कों की ज़मीनें हड़प कर कब्जा करने के लिए नहीं, बल्कि फ्रांस और अमेरिका से आज़ाद कराने के लिए। रूस के पुतिन ने प्राइवेट वैगनर आर्मी बनाई। अफ्रीका के देशों में यूरोप, फ्रांस और अमेरिका ने फैलाए दंगे, फसाद, खून खराबे का फ़ायदा उठाकर रूस ने प्राइवेट वैगनर आर्मी को 2014 में अफ्रीका भेजा और 2021 तक चुन चुनकर अफ्रीका के देशों से फ्रांस और अमेरिका को भगाया। अफ्रीका में आखिरी सूडान का फॉल ऑफ खर्टूम था। अफ्रीका में वैगनर की कामयाबी के बाद पुतिन ने यूक्रेन युद्ध कर यूरोप को बर्बाद करने की चाल चली, मगर 24 जून 2023 को प्राइवेट वैगनर आर्मी की बगावत ने पुतिन के वैगनर प्लान पर पानी फेर दिया। तालिबान के फॉल ऑफ काबुल के बाद अमेरिका का ब्लैक वाटर और ईसिस आतंकी संगठन फेल हो गया। उसी तरह वागनर के अपने ही सेना के खिलाफ बगावत के बाद वागनर का दी एंड हो गया। इससे सबक लेकर अब कोई मुल्क ईस्ट इंडिया कंपनी या इराक में ब्लैक वाटर, सीरिया में ईसिस, अफ्रीका में वागनर या अल शबाब जैसा मिलिट्री ट्रेनिंग देकर आतंकी संगठन नहीं बनाएगा। इसीलिए नया फार्मूला शुरू किया गया, युद्ध। इसमें दो फायदे हैं, लड़ने वाले को जमीन जायदाद मिल जाएगी और अमेरिका का धंधा बढ़ेगा। हमें बहुत सारे भाइयों, बहनों, बुजुर्गों ने नेक नीयत से सपोर्ट किया, उन सभी का तहे दिल से शुक्रिया। आप सभी की मोहब्बत को सलाम। तो मिलते हैं एक और ज़बरदस्त जानकारी के साथ, तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।